फ्रेंड्स, आज हमारे अनोखा किचन में बन रहे मावा पेड़ा। इतना बरसों के बाद श्री राम भगवान आ रहे हैं तो खुशियाँ मनाएँगे, दीपक जलाएँगे। तो भाई प्रसाद के लिए भी तो चाहिए ना तो चलिए पेड़ा बना ले रहे हैं फटाफट। देखिए हम 250 ग्राम मावा लिए हैं, इसे अच्छी तरह से हाथों से पहले मिला लेंगे। अगर आप पेड़ा बनाना है तो पहले मावा घर में तैयार कर लीजिए, नहीं तो बाहर से रेडीमेड ला भी सकती है। हमारे यहाँ पास में ही डेयरी है तो फ्रेश मावा मिल जाता है, तो वहीं से हम लाए थे। देखिए अब इसमें शक्कर डाल रहे हैं। 250 ग्राम मावे में हम 70 से 80 ग्राम चीनी डालेंगे, ज़्यादा नहीं डालेंगे, नहीं तो मीठा हो जाएगा। अगर छोटा चम्मच देखा जाए तो छः सात चम्मच है, नॉर्मल खाना खाने वाला चम्मच है। देखिए शक्कर हम मिला दिए हैं। अब गैस को ऑन कर देंगे, गैस को बिल्कुल स्लो रखेंगे। ऐसे अच्छी तरह से चलाते हुए पकाएंगे मावे को। अगर आप सब हमारे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए ताकि हर रेसिपी आप सबको मिलती रहे। हमें अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर कीजिए। देखिए इसे अच्छी तरह से चलाते रहेंगे, जैसे जैसे चीनी मेल्ट होगा वैसे वैसे गीला होते जाएगा। देखिए चीनी मेल्ट हो रहा है तो बिल्कुल एक गीला होते जा रहा है। अब बहुत फटाफट ये रेसिपी बन के तैयार हो जाता है। तो प्रसाद के लिए आप सब ज़रूर बनाइए। देखिए इसी तरह से इसे चलाते रहेंगे, हाथ बिल्कुल रुकना नहीं चाहिए, नहीं तो नीचे पकड़ लेगा, पेड़ा का कलर भी चेंज हो जाएगा, अच्छा नहीं दिखेगा। देखिए चीनी मेल्ट हुआ है तो हमारा पेड़ा कितना गीला हो गया है, बबल्स आने लगे हैं। इसे अच्छी तरह से चलाते रहेंगे, बस पाँच सात मिनट में तैयार हो जाता है। देखिए जैसे जैसे चलाते रहेंगे वैसे वैसे गाढ़ी होती रहेगी। चलिए एक चम्मच लिए हैं और चम्मच से हम चेक कर ले रहे हैं। देखिए गोली बन रहा है, यानी हमारा पेड़ा तैयार है। गैस को बंद कर दिए हैं। ऐसे तीन चार मिनट के लिए इसी तरह से चलाते रहेंगे ताकि और सूख जाए हमारा पेड़ा और गाढ़ा हो जाए बिल्कुल। अब एक थाली लिए हैं, थाली में हम घी लगा दे रहे हैं थोड़ा सा। अब उसी में हम पेड़ा निकाल कर मावे को दो घंटे के लिए रख देंगे सूखने के लिए। देखिए मावा जो हम बनाए तो उसे निकाल कर अच्छी तरह फैला देंगे, फैला कर दो घंटे के लिए छोड़ देंगे। इसे सूखने में दो तीन घंटा लग जाता है, तभी अच्छा पेड़ा बनकर तैयार होता है। हमें बाहर जाना है इसलिए हम थोड़ा जल्दी बना रहे हैं, नहीं तो इसे दो तीन घंटे के लिए छोड़ दीजिए तो अच्छे से शेप में आएगा सूखने के बाद। देखिए फैला कर हम दो घंटे के लिए छोड़ दिए हैं। अब देखिए दो घंटा हो गया है। चलिए अब इसमें छोटी इलायची का पाउडर डाल ले रहे हैं। अब इसे अच्छी तरह से हाथों से मिलाते हुए मिला लेंगे।
देखिए कितना मुलायम बन के रेडी हो गया है। इसे अच्छे तरह से हाथों से मसलेंगे ताकि और भी मुलायम हो जाएगा हमारा पेड़ा। अभी इसे आधा एक घंटा के लिए और सूखने देना चाहिए था, लेकिन हमें जल्दी है तो थोड़ा जल्दी बना ले रहे हैं। लेकिन इसे पेड़ा के शेप में बनाकर इसे एक घंटे के लिए छोड़ देंगे। देखिए हम इसी तरह से मिला लेंगे। आप सब भी ज़रूर बनाइए भोग के लिए, प्रसाद के लिए। आप कमेंट कीजिए कि हमारी रेसिपी आप सबको कैसी लगती है। हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए, हमें Facebook INSTAGRAM पे फॉलो कीजिए। देखिए इसे अच्छी तरह से जितने अच्छे से हम मसलेंगे उतना ही मुलायम होगा। देखिए अब इसे तोड़ लिए हैं और छोटा छोटा पेड़ा के साइज हम इसका गोली तोड़ बना ले रहे हैं, तोड़ ले रहे हैं छोटा छोटा। ऐसे अच्छे तरह से गोली बनाकर एक थाली में रखते जाएंगे। देखिए इस तरह से गोली बनाकर हम अलग थाली में रख लेंगे। बिल्कुल आसानी से बन जाता है, बिल्कुल इसमें घबराने की ज़रूरत नहीं है। आप फटाफट से बना के तैयार कर सकती हैं भगवान के लिए, भोग के लिए, प्रसाद के लिए। तो आप सब ज़रूर बनाइए। देखिए इसी तरह से हम गोली बना लेंगे। देखिए हमारा पेड़ा बिल्कुल तैयार हो गया है। अब इस पर थोड़ा सा बारीक कटा हुआ पिस्ता ले रहे हैं, ये ऑप्शनल है। अब इस पे लगा दे रहे हैं। ऐसे लगा कर हम एक घंटे के लिए छोड़ देंगे। देखिए सारे पेड़े पे इसी तरह से हम पिस्ते को लगा लेंगे। बिल्कुल जो दुकान पे पेड़ा मिलता है ना, वैसे ही बिल्कुल बनकर तैयार हो जाएगा। आपको पता नहीं चलेगा कि घर पे बनाए या कि दुकान से हम लाए हैं। तो अपने मेहमानों के लिए भी बनाइए, भगवान के लिए बनाइए, प्रसाद के लिए बनाइए, सब में बांटिए, खुशियाँ मनाइए। बरसों के बाद एक खुशियाँ आई है, भगवान श्री राम पधारे हैं, ये सौभाग्य की बात है। देखिए हमारा पेड़ा बनकर बिल्कुल तैयार हो गया है। देखिए एक घंटा हो गया तो हम तोड़ के दिखा ले रहे हैं। बिल्कुल देखिए कितना सूख गया और कड़क हो गया है।